हेलो बच्चों, मैं Deepa Verma Abhipsa education for excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज में हैं और क्या है, मार्च मिशन की तैयारी में निकल चुके हैं, है ना। तो आज इसी इसी के आगे चैप्टर में हम आ गए हैं कहाँ, अपने मानव अधिवास। आपको पूरे पिक्चर से दिख रहा होगा क्या है, बहुत सारे अलग अलग घर बने। तो ये घर क्या दिखा रहे हैं भाई, अलग अलग टाइप के क्या वास, मतलब शहर गाँव सब दिखा रहे हैं ना। तो आज के लेक्चर में हम अपने इकाई छह को क्या पढ़ने वाले, मा, मानव अधिवास को, ठीक है। तो ये क्या है, हमारा इकाई नौ के अंतर्गत आता है जो मानव अधिवास, लोकतंत्र और सामाजिक आंदोलन और वैश्वीकरण, ठीक है। इस यहाँ से एक, तीन और पांच टाइप के पांच नंबर के क्वेश्चन आते हैं। इस अध्याय से मानव अधिवास से लगभग ये जो तीन नंबर के क्वेश्चन है आते हैं। तो यहाँ से क्या तीन नंबर के क्वेश्चन क्या है, मानव अधिवास से आते हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम जितने भी प्रश्न देखेंगे वो क्या है, तीन नंबर के अनुसार देखेंगे। और कुछ अगर खुदा ना खास्ता ये पांच नंबर का आ गया तो क्या करना है आपको, उसी को थोड़े बड़े रूप में लिखना है, ठीक है। तो इस चैप्टर से हम तैयारी कितने करेंगे, तीन मार्क्स से करेंगे, ठीक है। चलो हम अपने चैप्टर पे आते हैं, अध्याय छह मानव अधिवास। ये आपके कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत किसका पार्ट है भाई, भूगोल का पार्ट है, ठीक है। चलो चैप्टर शुरू करते हैं। ये हमारा माइंड पॉइंट, इसमें क्या है, हमारे चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना था भाई, मकानों के निर्माण को प्रभावित करने वाले कौन कौन होते हैं भाई, जलवायु होती है, है ना, संसाधन उपलब्ध कैसे होते हैं, वहाँ का उच्चावच क्या है, वहाँ के क्या प्रतिरूप है, उसके अकॉर्डिंग होती है, ठीक है। ग्रामीण अधिवास के रूप देखोगे, जैसे हम लोग सब गाँव में रहते हैं, है ना, तो क्या है भाई, कहीं पे गांव में बहुत पारा होता है, टोला होता है ना, जब एक पारा होते हैं या तो गाटा डी ऐसा कुछ बोलते हैं हमारे छत्तीसगढ़ में, है ना, तो वो क्या होता है, एक अलग अलग जगहों के नाम को रख दिया जाता है, ठीक है। ग्रामीण अधिवासियों को प्रभावित करने वाला ऐसे क्या कारक है जो ग्रामीण लोग ग्राम में बसते हैं, ये कौन से कारक है जो नगर में बसते हैं, तो क्या है नगरीय अधिवास। नगरीय अधिवास को उत्पत्ति के कारक ही नगर कैसे बसते हैं भाई, क्या क्या कारक होते हैं या कैसे कैसे नगर बसते हैं। पहले छोटा रूप होगा, है ना, ग्राम, फिर वो क्या बनेगा, थोड़ा सा कस्बा बनेगा, कस्बा से नगर, फिर बड़ा शहर, फिर महानगर, ऐसे होता है ना। जैसे रायपुर बहुत पहले क्या रहा होगा, छोटा सा नगर रहा होगा, फिर धीरे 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 क्या हो गया, आज वो महानगर की ओर आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो इसी को क्या बोलते हैं, नगरीय अधिवास, ठीक है। उसके बाद क्या है, भारत में नगरीकरण की समस्या है कि नगर हो रहे हैं तो क्या पर्यावरण प्रदूषण बढ़ रहा है, पानी की कमी हो रही है, रोजगार की समस्या आ रही है, गाँव शहरों पर क्या है बोझ बढ़ता जा रहा है। तो ये सब क्या है, जो लोग गाँव से शहर में आने के रहने लगे हैं, उसकी वजह से जो प्रॉब्लम्स होती हैं आपको उनको लिखना होगा, ठीक है। तो बच्चे यही बस चैप्टर में है और इसी को क्या थोड़ा थोड़ा लाइन में आपको ब्रीफ करना है। तीन मार्क्स का मतलब समझ लीजिए पचास से साठ शब्दों में, पांच से छह लाइन में आपको क्या पूरे आंसर को खत्म करना है, है ना। तो कोशिश करिएगा एक छोटा सा डायग्राम बना के एक साइड फ्लो चार्ट दिखा के दूसरे साइड उसके आंसर को लिख के आंसर खत्म करना है, ठीक है। चलो क्वेश्चंस देखते हैं। पहला है, मकानों के निर्माण को प्रभावित करने वाले तीन कारक लिखे। क्या बताना है हमें, तीन कारक, ठीक है। तो पहला कारक क्या है, जलवायु, दूसरा संसाधन, तीसरा है उच्चावच, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं क्या है भाई।
मकानों के निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक, पहला जलवायु। जलवायु से कैसे मतलब है, वहाँ का वर्षा का प्रतिरूप कैसा है, ठीक है, वहाँ वर्षा ज़्यादा वर्षा वाली क्षेत्र होंगे तो हम अलग घर बनाएंगे, है ना, और कम वर्षा वाले क्षेत्रों में अलग, जैसे बर्फीले प्रदेश है वहाँ हमारा अलग घर बनेगा। तो यही सब क्या होता है, जलवायु प्रभावित करती है, ठीक है। भूमध्य रेखीय प्रदेशों में जहाँ वर्षा अधिक होती है वहाँ लोग मचान बनाकर रहते हैं। शुष्क प्रदेशों में मिट्टी के मकान, घास के मैदानों में, तंबुओं में, टुंड्रा जैसे शीत प्रदेशों में बर्फ के बने मकान, क्या है, तो ऐसे क्या है प्रतिरूप डिसाइड होते हैं, ठीक है। तो आपको जलवायु के अंतर्गत इतनी चीजें लिखनी होगी, ठीक है। संसाधन, मकानों के निर्माण में जहाँ जो संसाधन आसानी से उपलब्ध होते हैं प्राय उसी को, जैसे पर्वतीय भागों में पत्थर मिलेंगे, घास के मैदान में क्या मिलेंगे हमें, बांस मिलेंगे, ठीक है। तख्ते लट्टे का उपयोग किया जाएगा। जैसे जापान है, वहाँ बहुत ज़्यादा भूकंप आता है तो वो क्या बड़े बड़े मकान नहीं बनाएंगे, वो क्या जनरली लकड़ी के या सस्ती चीज़ों से जो मकान बनते हैं उसको बनाएंगे, कि बार बार हर दो तीन साल में क्या वहाँ भूकंप आता है तो उन्हें वैसे मकान बनाने पड़ेंगे। उच्चावच बोला जाएगा तो पहाड़ी प्रदेशों में हम मकान अलग बनाते हैं, धरातलीय स्थलों में क्या है एक समान मकान बनते हैं। पहाड़ी प्रदेशों में क्या होगा, एक साइड का दीवार ऊंचा होता है, दूसरे साइड का दीवार छोटा होता है। तो ये सब क्या है, मकान के बनने के प्रतिरूप को डिसाइड करते हैं। वहाँ की जलवायु कैसी है, वहाँ संसाधन कौन से उपलब्ध है, वहाँ का जमीन कैसा है, तो ये सब चीजें क्या डिसाइड करती है वहाँ के मकान के बनने के प्रतिरूप को, ठीक है। चलो अगले देखते हैं, आगे है ग्रामीण अधिवास के प्रकार को बताइए। क्या मतलब ग्रामीण अधिवास के प्रकारों को उल्लेख कीजिए, मतलब गांव कैसे कैसे बसते हैं, ये गांव में घर किस किस रूप में होते हैं, ठीक है। चलो आप देखते हैं। इस अधिवास में अधिकतर किसान निवास करते हैं। पहले तो भाई किसान गांव में अधिकतर कहाँ मिलेंगे, किसान मिलेंगे। कृषि प्रधान अधिवास में मुख्य बसाहट से हटकर कुछ घरों का समूह होते हैं, उन्हें पूर्वा, टोला, पारा आदि के कहते हैं, है ना। छत्तीसगढ़ में पारा, पारा, डी, मजरा के नाम से जानते हैं। जैसे हम लोग बोलते हैं ना, बोहार डी हो गए, गाता डी, है ना, पटेल पारा, सतनामी पारा, गोड़ पारा, देवांगन पारा, ये सब क्या है हमारे गाँव, हमारे गांव में नाम देते हैं ना भाई, ए टूरा सतोती मत जाबे, है ना, वो दिन कहाँ रहे थे सतनामी पारा में का कहते रहे, है ना। मतलब या तो हम लोग क्या करते हैं जनरली अलग अलग क्या है नाम दे देते हैं पारा का, है ना। तो यही सब क्या होता है हमारे जो छत्तीसगढ़ में प्रतिरूप है, डी हो जाता है, पारा हो जाता है, मजरा, ये सब क्या है हमारे छत्तीसगढ़ में क्या है जो गांव के प्रतिरूप होते हैं, गांवों में बसाहट होती है, उसको नाम देते हैं, ठीक है। भारत में ग्रामीण, ग्रामीण अधिवासों के निम्न प्रकार है। पहला सघन अधिवास, सघन अधिवास, विखंडित अधिवास, पल्ली पूर्वापारा और प्रकीर्ण। सघन अधिवास मतलब बोला जाए तो एक ही जगह पे बहुत लोग रहते हैं, है ना। जैसे हमारे गांव में जनरली बड़े बड़े गांव में क्या होते हैं, पारा होते हैं, बाड़ा होता है, बहुत सारे लोग एक ही टाइप के रहते हैं, तो वो क्या होता है सघन अधिवास। पूरा खेत खलिहान अलग होगा, ब्यारा अलग होगा, गोठान अलग होगा और पूरे घर एक जगह रहेंगे, तो वही क्या होता है सघन। विखंडित में क्या होगा, कुछ कुछ रहेंगे, है ना, कुछ हम लोग एक जगह बैठेंगे फिर खाली होगा, फिर कुछ लोग एक जगह रहेंगे फिर खाली होगा, ठीक है। पल्ली पूर्व अधिवास, इसमें क्या होता है लोग जनरली खेत के आसपास ही रहते हैं, ठीक है, बहुत दूर दूर भी रहेंगे लेकिन उनके खेत के एक दूसरे दूसरे से रहते हैं, ठीक है। प्रकीर्ण अथवा बिखरे हुए, ये तो पूरा मतलब ये क्या होता है कोई गांव में है उसमें दो ही तीन चार घर मिलेंगे, फिर खेत है, फिर घर मिलेंगे, ठीक है। ये पल्ली पूर्व में लग, लगभग क्या है लोग जाति आधार पर एक जाति वाले एक पास, एक जाति वाले दूसरे पास, ऐसा रहते हैं, ठीक है। तो बुक में इसके दो दो लाइन का डेफिनेशन देख लेना और इस आंसर को ऐसे तैयार कर लेना, ठीक है। इसमें ज्यादा कुछ नहीं आएगा। ये चैप्टर सिर्फ आप लोगों को तो बच्चों आप लोगों को अच्छे से लिख पाओगे, क्योंकि हम लोग क्या ग्राम में रह रहे हैं शहर में, तो हमने ग्राम को स्वरूप को भी देखा है, शहर के स्वरूप, तो इसको आप अपने वर्ड में लिखो, ये ये पॉइंट याद कर लो और आंसर बना लो, ठीक है। चलो अगला है मानव अधिवास के आयताकार प्रतिरूप को लिखिए या मानव के वृत्ताकार प्रतिरूप। मतलब यहाँ पे मानव अधिवास के जो प्रतिरूप है, है ना, आयताकार, वृत्ताकार, वर्गाकार, रेखीय रूप, इसको आपको क्या है सबको बताना है, ठीक है। चलो आंसर पे आते हैं। विभिन्न आवासों के प्रतिरूप। पहला क्या है, रेखीय प्रतिरूप। इस प्रकार के प्रतिरूप में बहुधा मुख्य मार्गों, रेल मार्गों, नदियों के किनारे होते हैं, ठीक है। तो आपको बनाना हो तो आप कैसे बनाएंगे भाई, ये रेल मार्ग बना दो, है ना, ये क्या हो जाएगा हमारा रेखीय, ठीक है। दूसरा का आयताकार प्रतिरूप, कृषि जोतों के चारों ओर एक प्रतिरूप विकसित होते हैं, सड़कें आयताकार होती है, जैसे यहाँ पे कृषि जोत हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा सड़क हो जाएगा, ये हमारा कृषि क्षेत्र, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, घर हो जाएंगे, ठीक है। वर्गाकार प्रतिरूप, ऐसे अधिवास मुख्यतः पगडंडियों, सड़कों के मिलन स्थल संबंध होते हैं। ऐसी अधिवासों का संबंध विस्तार कभी-कभी गांवों में उपलब्ध चौकारों वर्गाकार क्षेत्र में होता है। मतलब समझ लीजिए ये गांव पूरा बसा होता है चौकोर के रूप में, ठीक है। आगे वृत्ताकार प्रतिरूप, ऐसे प्रतिरूप के अधिवासों में सघन आबादी के कारण आवासीय इकाइयां बहुत अधिक सटकर रहती हैं। मकानों के बाहरी दीवारें आपस में सटी होने के कारण यह श्रृंखलाबद्ध। समझ लीजिए क्या होता है, जैसे ये पूरा एक कुछ है ना शहर, उसमें घर एकदम सटी सटी, और ये आपका बीच में रोड होगा। जैसे गली मोहल्ले में देखते हो ना, पूरा एक लाइन में एक सड़क होता है और बीच आजू बाजू पूरा, और इतना दीवार एक दीवार दो, मतलब कोई एक चोर आया तो दस घर को चोरी करके निकल जाए, वैसा वाला घर, ठीक है। अगला आरी त्रिज्या प्रतिरूप, इस प्रकार के इस प्रकार के प्रतिरूप में सड़कें गलियां किसी केंद्रीय स्थान जैसे जल स्रोत, मंदिर, मस्जिद, व्यवसायिक उन्मुख होती हैं। गुरु शिखर के पास माउंट आबू, इसमें क्या होता है, एक ऐसा होता है कोई बीच रहेगा तो उसके पूरे चारों ओर क्या होंगे हमारे घर बसे होते हैं, ठीक है। जैसे कोई भी होता है ना, जैसे आ, कोई एक बड़ा प्रसिद्ध स्थल है, उसके आसपास पूरी गांव नगर बस जाता है, तो ये टाइप उसमें क्या होता है, इस टाइप के अधिवास आते हैं, ठीक। चलो आगे देखते हैं नगरीय अधिवासों की उत्पत्ति को प्रभावित करने वाले कारक। नगरीय अधिवास क्या कैसे उत्पत्ति होते हैं, ठीक है। तो देखा जाए तो क्या होगा, जलवायु, धरातली स्वरूप, खनिज एवं शक्ति संसाधन, जलापूर्ति के स्रोत, परिवहन एवं यातायात। क्या है भाई, जलवायु अगर अच्छी होगी तो लोग क्या है वहां रहना पसंद करेंगे, ठीक है। अगर जलवायु बहुत ज़्यादा ह्यूमिड है, बहुत ज़्यादा उमस वाला है, तो लोग वहाँ ज़्यादा पसंद नहीं रहेंगे। वहीं जैसे छत्तीसगढ़ की जलवायु बहुत अच्छी है, है ना, तो बहुत सारे लोग क्या है छत्तीसगढ़ आना प्रीफर करते हैं, यहाँ काम के लिए आना प्रीफर करते हैं। तो यही क्या है, जलवायु उसको डिसाइड करती है। जैसे रायपुर में क्या एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा है, यहाँ के खा, खाने पीने की व्यवस्था अच्छी है, यहाँ उद्योग धंधे बहुत अच्छे हैं, तो बहुत लोग क्या, अगर आप पूछोगे कि रायपुर में आना पसंद करोगे तो हाँ, काम के लिए कोई भी कहेगा कि हाँ भाई रायपुर आना हम पसंद करेंगे, ठीक है। जलवायु अनुकूल स्वास्थ्य वर्धक जलवायु लोग निवास करना पसंद करते हैं। धरातली स्वरूप समतल तथा उपजाऊ धरातली भागों में अधिवासों का विकास अधिक होता है, ठीक है। खनिज एवं शक्ति संसाधन, जैसे हमारे कोरबा है, है ना, कोरबा में क्या है, कोयला बहुत मिलता है, तो वहाँ बहुत सारे क्या लगे प्लांट लगे, इसलिए क्या लोग वहाँ जाके रहने लगे। बीएसपी क्या एक बसावट की गई है, वहाँ हमने क्या लगाया, उद्योग लगाया, उद्योग लगाया, इसलिए उससे क्या वहाँ पूरे लोग आके रहने लगे, ठीक है। जल आपूर्ति के स्रोत, समझे जगह औद्योगिक क्षेत्र है तो वहाँ जल आपूर्ति होनी चाहिए। अगर कोई गांव में हो गया कि पूरा नदी नाला सूख गया, या नदी जहाँ आती थी वो पूरे हो गई, वहाँ वर्षा कम हो गई, तो वहाँ जल आपूर्ति नहीं होगी, तो लोग क्या करेंगे फिर उस गांव को छोड़कर जाना शुरू कर देंगे। परिवहन यातायात, बिल्कुल भाई, जैसे आपको क्या कॉलेज जाना होगा, है ना, तो आप वैसे जगह को चूज करोगे ना कि जहाँ आसानी से आप कॉलेज जा सको, गाड़ी मिल जाएगा, आप, आपके पास बस चले, है ना। पर चलो आप जिस गांव में रह रहे हो वहाँ आपके लिए जाने के लिए कोई सुविधा ही नहीं है, है ना, तो आप क्या करोगे, अपने गांव को छोड़कर शहर आना पसंद आना चाहोगे, आना आपको क्या चाहोगे कि आपको आना पड़ेगा। यही इसलिए क्या होता है, कहीं भी नगर बसने का क्या है सबसे बड़ा कारण होता है, ठीक है। औद्योगिकरण, जो उद्योग प्रधान हो जाता है वह नगर क्रमशः महानगर स्वरूप ले लेता है, बिल्कुल सही बात है। जैसे भिलाई बीएसपी बस है, सिलतरा हमारे यहाँ फैक्ट्री हो गया, कोरबा हो गया, ये सब जगह क्या है फैक्ट्रीज बनी है। जैसे भिलाई इस्पात संयंत्र है, कोरबा में बहुत सारे क्या है बिजली उद्योग लगे हैं, तो उससे क्या है वहाँ पूरा क्या है फिर लोग क्या है आके बसने शुरू कर देते हैं। पूंजी और प्रौद्योगिकी, बिल्कुल जैसे बेंगलोर हो गया, हैदराबाद हो गया, है ना, पुणे है, वहाँ क्या है बहुत अच्छी प्रौद्योगिकी है, IT sectors है, वहाँ बहुत बड़ी इमारतें हैं, है ना, तो वहाँ क्या है लोग फिर क्या वहाँ जाना शुरू करते हैं। वहाँ अच्छा जब कोई भी जा रहा है वहाँ उनको कोई ना काम मिल जाएगा, ये डेफिनेटली है, इसलिए लोग क्या करते हैं वैसे शहरों में जाना पसंद करते हैं। <coughs> व्यापार एवं वाणिज्य, परिवहन यातायात की सुविधा के आधार पर व्यापार वाणिज्य का सूत्रपात होता है। <coughs> अगर जैसे सूरत हो गया, रायपुर जगह है, यहाँ के व्यापार के बहुत अच्छे ऑप्शंस होते हैं, है ना, तो लोग क्या होंगे, ऐसी बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं जहाँ आपके बिजनेस बहुत अच्छा ग्रो हो सकता है, या आप कुछ भी काम करना चाहो वहाँ अपॉर्चुनिटीज़ है, तो लोग क्या करेंगे अपने शहर गाँव को छोड़कर फिर उस शहरों में आना शुरू करते हैं। तो यही सब क्या है आपके नगरीय अधिवासियों की उत्पत्ति को प्रभावित करने वाले कारक।
सॉरी बच्चों, तो अगर आपके तीन मार्क्स का आता है तो आपको क्या करना है, इसके दो दो एक एक लाइन भी लिख दोगे ना, आपको क्या पाँच से छह लाइन में लिखना है, मतलब इसमें सात आठ लाइन में लिखते हो तो इसको आपको तीन चार को लिख के भी क्या करोगे, आपको क्या करना है, उसको डिफाइन करना है, पूरे पॉइंट नहीं लिखना है, तीन से चार ही कारण पूछेगा, तीन चार नम, तीन नंबरों में आपको हर एक पॉइंट को लिखना है और दो दो लाइन में उसको डिफाइन कर देना है, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पे आते हैं, नगरीकरण से कौन कौन सी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। सिंपल सी बात है भाई, इसको तो आप लोग हर कोई देख रहे हो, ठीक है, तो इसको ज्यादा पढ़ने की बजाय अपनी समझ से लिखना है, ठीक है। जैसे पहला कारण क्या है, पर्यावरणीय समस्याएं, क्योंकि भाई जैसे बहुत ज्यादा नगरीकरण हो रहा है तो लोग क्या है नए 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 इमारतें बता बना रहे हैं, लाइफस्टाइल चेंज हो रही है, सबके घर में फ्रिज टीवी एसी आ रहा है, है ना, लोग अलग अलग टाइप के गेम्स जा खेल रहे हैं, तो क्या होगा, हम क्या कर रहे हैं, बड़े बड़े बिल्डिंग्स मॉल बन रहे हैं, तो जो खेल के मैदान थे उसमें हमने मॉल खड़े कर दिए, हर के सबके घर में एसी है, टीवी, फ्रिज, कूलर सब चल रहा है, जिससे हम क्या इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है, ठीक है। बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज है, उससे बहुत विषैले गैस निकल रहे हैं, तो ये सब क्या है, पर्यावरण प्रदूषण का कारण बन रहा है, ठीक है। जैसे महानगरों में प्रदूषण का मुख्य कारण वाहनों, औद्योगिक संस्थानों द्वारा मिश्रित विषैले गैस rasaayan है, जिसमें सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, सीसा, नाइट्रस ऑक्साइड ये होते हैं, जो स्वास्थ्य के लिए अत्यधिक हानिकारक होते हैं, ठीक है। महानगरों में कल कारखानों का जल नदी नालों में बहा दिया जाता है, तो ये सब क्या है, पर्यावरणीय समस्याएं पैदा कर रही हैं। आवास की समस्या क्या होता है, लोग क्या है शहर, गांव को छोड़कर शहर आते हैं, झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, तो वहां जब झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं तो स्वास्थ्य की अच्छी सेवाएं हैं, ना साफ पानी आ रहा है, ना साफ सफाई अच्छे से हो रही है, एक कमरे में चार से पांच लोग रह रहे हैं, तो इससे क्या होता है, उनकी जो हेल्थ पे बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है ना। ऊपर से क्या होता है, शहर पे क्या है, बहुत ज्यादा क्या जनसंख्या का दबाव पड़ता है, ठीक है। जो प्रति एक हजार किलोमीटर में पचास सौ लोग रहते थे, अब वहीं पे क्या है दो से तीन हजार लोग रहेंगे, तो उससे क्या होगा, वहां पे बहुत सारे लोग रहेंगे तो गवर्नमेंट को भी दिक्कत होगी, क्योंकि हर जब गवर्नमेंट की क्या बनती पॉलिसीज है कि उनको फूड प्रोड्यूस खाना उपलब्ध कराना है, स्वास्थ्य सेवाएं देनी है, तो इससे क्या गवर्नमेंट को भी इफेक्ट पड़ता है। साथ ही साथ वो जो गंदी बस्तियों में रह रहे हैं उनको काम नहीं मिलेगा, काम नहीं मिलेगा तो फिर वो क्या है, वो भीख मांगेंगे, छोटे मोटे काम करते हैं। इससे क्या होता है, जो नगर में झोपड़पट्टी होते हैं उनका वातावरण खराब होता है, क्योंकि वहाँ स्वास्थ्य सेवाएं अच्छी नहीं है, साफ सफाई अच्छी नहीं होती है, अच्छे पानी नहीं मिलते हैं, शिक्षा का स्तर उतना अच्छा नहीं हो पाता। तो ये सब समस्या क्या है, आवास के कारण क्या है, वहाँ पे पूरा जो नगर में है वो समस्या बड़ी होने लगती है, ठीक है। तीसरा, रोजगार की समस्या। बिल्कुल बात है भाई, अगर आप गांव को छोड़कर शहर आ रहे हो या कोई एक शहर शहर से दूसरे शहर आ रहा है तो उसको काम की तलाश है, काम अगर सही नहीं मिलता तो फिर वो क्या है, छोटे मोटे रिक्शा चला रहा है, कोई ठेला चला रहा है, ये सब कामों में लग जाता है। लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं उनको काम नहीं मिल पाता है, वो दो वक्त की रोटी भी नहीं जुगाड़ पाते। तो ये क्या है, नगरों में जो बढ़ती जनसंख्या है, शहरीकरण हो रहा है, तो उसके साथ क्या क्या बहुत सारी समस्याएं पैदा हो रही है ना। तो आपको इसको क्या दो से तीन लाइनों में इसको बताते चलना है, ठीक है। चलो आगा अगला देखते हैं, ग्रामीण अधिवास और नगरीय अधिवास की तुलना कीजिए, ठीक है। तो इसमें आपको क्या लिखना है बच्चे, ग्रामीण अधिवास और नगरीय अधिवास। तो लिखना है कि ग्रामीण आधार में क्या होता है, बहुत ज्यादा कृषि आधारित क्षेत्र होते हैं, ठीक है। ग्रामीण के लोग ज्यादातर कृषि में रहते हैं। यहाँ नगरों में क्या है, नगरों में क्या है, उद्योग सेवा क्षेत्र में रहते हैं। ग्रामीण इलाकों में देखोगे तो क्या है, समा, सामाजिक व्यवस्थाएं ज़्यादा दिखती है, है ना, कि एक समाज के लोग, एक जाति के लोग एक जैसे रहते हैं। यहाँ वैसा नहीं मिलता। यहाँ क्या है, काम के आधार पर लोग एक, एक, एक साथ रहते हैं, ठीक है। यहाँ शिक्षा का स्तर थोड़ा कम होता है, स्वास्थ्य सेवाएं कम होती हैं। नगरीय क्षेत्रों में शिक्षा का, स्वास्थ्य का स्तर बहुत अच्छे होते हैं। यहाँ पक्की सड़कें उतनी अच्छी नहीं होती, यातायात के साधन अच्छे नहीं होते। नगरीय अधिवास में यातायात और यातायात के आवागमन के साधन अच्छे होते हैं। तो आपको ये तीन चार पॉइंट में इसको क्या है लिखना है, ठीक है। आगे मानव अधिवास को प्रभावित करने वाले किन्हीं तीन कारणों को उदाहरण दीजिए। तो क्या है भाई, आपको जो ग्रामीण हो और जलवायु शहरी, इसके से कोई भी तीन कारण को उठा के देना है। प्राकृतिक कारण हो सकते हैं कि वहाँ की जलवायु कैसी है, वहाँ का एटमॉस्फेयर क्या है, वहाँ की वर्षा कैसी होती है, ये सभी डिपेंड करता है। जाति सांस्कृतिक कारण, बिल्कुल क्या अक्सर क्या देखा जाता है कि एक जाति के लोग, एक सामाजिक सामाजिक प्राणी क्या है, एक साथ रहना पसंद करते हैं। जलवायु, धरातली स्वरूप, मैदानी क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है, ये सब इंपॉर्टेंट करता है। खनिज शक्ति संसाधन, जलापूर्ति, परिवहन, ये सब क्या है हमने पहले पढ़ा है। तो इन्हीं सब पॉइंट में से क्या है आपको तीन से चार पॉइंट लिख देने हैं, ठीक है। आगे स्मार्ट सिटी की अवधारणा, ये क्या है, जब नगरीकरण आप पढ़ोगे तो हो सकता है एक ट्रिकी क्वेश्चन दे दे कि नगरीय समस्याओं से स्मार्ट सिटी की अवधारणा क्या है। तो क्या है भाई, शहरों को बहुत प्लानिंग वे में बसाया जाना, यातायात की सुविधाएं अच्छी करना, पानी की सुविधा अच्छी करना, ये सब चीजें क्या है स्मार्ट सिटी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो अभी क्या है, सौ शहरों को चुना गया है। स्मार्ट सिटी का अर्थ है इन शहरों में रहने वाले लोगों की आधारभूत निर्माण संबंधी सेवाएं शीघ्र कुशलतापूर्वक उपलब्ध कराई जाएंगी, साथ ही बचाव और सुरक्षा का प्रबंधन होगा। यह शहर अन्य शहरों के लिए प्रकाश स्तंभ के रूप में कार्य करेगा। मतलब एक ऐसा शहर बनाना है जहां सभी शहर वही रहे लेकिन वहाँ की सुविधाएं अच्छी हो जाए, पानी पीने की, पानी, स्वास्थ्य सेवाएं या आता यातायात की सुविधा, ये सब क्या है स्मार्ट वे में हो, ठीक है। जैसे पहले बिजली के खंभे तार वाले होते थे, अब अंडरग्राउंड हमारे पूरे बिजली चले जाए, अंडरग्राउंड वाटर जा रहा है, है ना, पूरे जो जितने ऊपर ऊपर वायर दिखते हैं वो सब अंडरग्राउंड हो जाए, यातायात हो जाए, सिग्नल्स अच्छे हो जाए, तो ये सब क्या है स्मार्ट सिटी की अवधारणा, ठीक है। तो बच्चों इस चैप्टर से इतना ही बस करना था और कुछ भी नहीं करना, ठीक है। ये छह, पाँच से छह ही क्वेश्चन है जिसको आपको पढ़ना है और लिखना है, ठीक है। बुक से बस एक बार आप काम क्या करेंगे, जितनी चीजें मैंने बताई है उसको दो दो लाइन को पढ़ लेंगे और एक नोट्स बना लेंगे। शॉर्ट नोट्स बनाना बहुत जरूरी है, शॉर्ट नोट्स बनाओगे तभी आपको क्या है लास्ट टाइम में तैयारी के लिए हेल्प होगी, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा मानव अधिवास था, इकाई, इकाई छः का क्या इकाई जो लास्ट इकाई है उसका क्या है अध्याय छः है। तो इसमें इससे ज़्यादा और कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो हम अगले अध्याय में मिलते हैं, तब तक आप अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। Best of luck.